I be sharing my screen with you. Screen मैं आपके साथ में शेयर कर देता हूँ। देखिए प्रैक्टिस करने का बेस्ट तरीका बस यही है कि whatever you see on the screen in English you repeat every sentence after me loudly. जोर से बोल के प्रैक्टिस करिए, प्रोनाउंसिएशन की आदत पड़ेगी और साउंड्स याद हो जाएंगे, स्ट्रक्चर्स याद हो जाएंगे, राइट। क्या आप मुझे बता सकते हो बस स्टॉप कहाँ पर है? आप दोस्त चलने की चलने के टाइम पे पूछ रहा है, क्या बता सकते हो बस स्टॉप किस तरफ है? देखिए थोड़ा सा समझना पड़ेगा वर्ड ऑर्डर को, दो तरीके से इस बात को कहा जा सकता है। देखिए एक पहला तरीका है could you tell me where the bus stop is. एक तरीका ये हुआ could you tell me where the bus stop is, बिल्कुल बेसिक। आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं could you tell me where is the bus stop, could you tell me where is the bus stop. दोनों के दोनों सेंटेंसेस ग्रामेटिकली करेक्ट हैं, बस थोड़ा सा इतना सा फर्क आ जाता है इसके अंदर। Could you tell me where the bus stop is, ये एक कॉन्वर्सेशन में मॉडरेट English में यूज होता है। और अगर हम इसको ऐसे कहते हैं could you tell me where is the bus stop, तो वो एक फॉर्मल तरीका हो गया। हालांकि आप दोनों तरीके से कह सकते हैं, both the sentences are conveying the same message, right. So could you tell me where the bus stop is. इसी चीज को अगर इसमें आप देखिए थोड़ा थोड़ा हमें वर्ड्स ऐड करने आने चाहिए। मान के चलिए हमें इस चीज को ऐसे पूछना है, क्या बता सकते हो बस स्टॉप किस तरफ है? क्या आप बता सकते हो बस स्टॉप किस तरफ है? आप इसको बोल करके देखिए, एक बार पॉज करके बोल के देखिए और उसके बाद फिर चेक करिएगा कि आप किस तरफ डायरेक्शन वर्ड को इस सेंटेंस में फिट कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। सो, क्या बता सकते हो बस स्टॉप किस तरफ है? सी पूरा सेंटेंस ऑलमोस्ट सेम रहेगा। Could you tell me which direction the bus stop is in, सिर्फ इन एक्स्ट्रा लग जाएगा। Could you tell me which direction the bus stop is in. तो ये आएगा कैसे, जब आप इन सेंटेंसेस को रिपीट करेंगे ना साथ में, तो खुद से आपको लॉजिक समझ में आ जाएगा कि कौन सा शब्द कहां पे बोला जा रहा है। Could you tell me which direction the bus stop is in, could you tell me where the bus stop is, right. Repeat करने से खुद से सेंटेंसेस के ये वर्ड्स याद हो जाते हैं कहां पे कौन सा शब्द यूज हो रहा है। Look at the next sentence. अगर मुझे पता होता तब भी नहीं बताता, अगर मुझे पता होता तब भी नहीं बताता। How would you say this in English? देखिए अगर आपको इन सेंटेंसेस को बोलने के लिए कोई एक बात को कई बीस तरीके से कहा जा सकता है, आपके माइंड में अगर इन सेंटेंसेस को बोलने के लिए कोई सेंटेंसेस आते हैं English में, तो आप अपने आंसर्स सेंटेंसेस कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। हम हर कमेंट को पढ़ते हैं। आपके सेंटेंसेस ठीक होंगे then I give you a like, और गलत होंगे तो हम उनको करेक्ट कर देंगे, एक्सप्लेन कर देंगे कि गलती कहाँ पे हुई है। Alright, so please participate while watching the video. Okay, so अगर मुझे पता होता तब भी नहीं बताता। So even if I know, देखिए यहां पर हमने क्या करा है, इवन लगा करके एम्फेसाइज कर दिया। अगर मुझे पता भी होता, even if I know I wouldn't tell you, मैं तुमको नहीं बताता। Look at the next sentence. क्या तुम मुझसे किसी बात पे नाराज हो? वर्ड ऑर्डर बस पता होना चाहिए, सारे रिलेटेड वर्ड्स आपके माइंड में आ जाते हैं, सेंटेंस में बस उसको फिट करना आना चाहिए। क्या तुम मुझसे किसी बात पे नाराज हो? So are you upset with me about something, about का यूज करेंगे। देखिए नाराज के लिए are you upset with me about something, किसी बात पर, राइट right? जैसे क्या तुम मुझसे गुस्सा हो, so are you angry with me, किसी बात पे मुझसे गुस्सा हो, so are you angry with me about something, getting my point. जैसे कि अगला सेंटेंस है हमारे पास में, जैसे तुम्हें पता ही ना हो। अब दोस्त पूछ रहा है are you upset with me about something. दूसरा दोस्त कह रहा है तुम तो ऐसे कर रहे हो जैसे तुम्हें पता ही ना हो। अब ये एक्सप्रेशंस होते हैं, जैसे तुम्हें पता ही ना हो, तो इसमें आप लाइक भी यूज कर सकते हैं। आप ऐसे कह सकते हैं as if you don't know. अक्सर कहते हैं ना जैसे तुम तो ऐसे कर रहे हो जैसे तुम्हें पता ही ना हो, so as if you don't know. या फिर आप ऐसे कह सकते हैं like you don't know. Like भी यूज करा जा सकता है, लाइक और एज इफ दोनों लगभग इस कंडीशन में सेम ही मैसेज को पहुंचा रहे हैं, right. So as if you don't know, जैसे तुम्हें पता ही ना हो। सो मैं तुम्हें कब से रोक रहा हूं, तब से कह रहा हूं आज और रुक जाओ। दोस्त उसको रोकने की कोशिश कर रहा है, मैं तुम्हें कब से कह रहा हूं कि आज और रुक जाओ। अब ये एक्चुअल में क्वेश्चन ही पूछ रहा है, दोस्त जो है क्वेश्चन ही पूछ रहा है, मैं तुम्हें कब से कह रहा हूं कि आज और रुक जाओ। सी हाउ लॉन्ग, देखिए यहाँ पर फॉर स्टार्टिंग में आप लगाना चाहें तो यूज कर सकते हैं, otherwise it is not compulsory. आप कह सकते हैं how long have I been telling you, how long या फिर for how long have I been telling you. देखिए फॉर हाउ लॉन्ग यहां तक हो गया समय, have I been telling you या फिर have I been asking you. Ask request कर रहा हूं, टेल मतलब बोल रहा हूं, सिंपल सा छोटा सा डिफरेंस है। So how long have I been telling you just to stay one more day, एक और दिन। देखिए आज और रुक जाओ का लिटरल ट्रांसलेशन अगर करेंगे तो English के सेंटेंस में मजा नहीं आएगा, टू स्टे टुडे मोर मजा नहीं आएगा। गेटिंग माय पॉइंट, ग्रामेटिकली ठीक हो सकता है। तो English में जिस तरीके से जिस बात को बोला जाना है, English is spoken its own way, अपने तरीके से बोली जाती है। दस परसेंट सेंटेंसेस लगभग हैं जो ट्रांसलेट हो पाते हैं। सो उसको सीखने का बेस्ट तरीका मैं आपको बता देता हूँ। देखिए अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe जरूर कर लीजिएगा और एक मिनट मैं आपका लूंगा। आप हमारी live classes भी अटेंड कर सकते हैं। live classes के देखिए दो फायदे होंगे। सबसे पहले तो हम आपको अपने कम्युनिटी में, अपने ग्रुप में ऐड कर लेंगे, जहां पे आप दूसरे पार्टिसिपेंट्स के साथ रियल सिचुएशन में प्रैक्टिस कर सकते हैं, which is most important part of learning. जब आप रियल सिचुएशन में प्रैक्टिस करेंगे तो रियल English बोलने की आदत पड़ेगी। अकेले अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो सिर्फ ट्रांसलेशन करते रहेंगे, एक सेंटेंस सोचते हैं उसको ट्रांसलेट कर देते हैं और ट्रांसलेशन करके दस परसेंट सेंटेंसेस बन पाते हैं। तो ग्रुप में क्या होता है, दो सौ तीन सौ पार्टिसिपेंट्स होते हैं, आप उनके साथ पूरा दिन कॉन्वर्सेशन कर सकते हैं। एक बात को कितने तरीके से कहा जा सकता है, ये तरीके हमको पता चलते हैं। कोई बेसिक English लिखता है, कोई एडवांस तरीके से लिखता है, कोई उसी सिचुएशन में कोई इडियम या फ्रेज वगैरह यूज़ कर लेता है, तो हमें ब्रॉड English पता चलती है कि इस सिचुएशन में क्या-क्या कहा जा सकता है। और सिर्फ आप चैटिंग नहीं करते हैं, वहाँ पे जब फ्रेंड्स वगैरह बन जाते हैं ग्रुप में तो आप लोगों के साथ फ़ोन पे बात कर सकते हैं, जिससे प्रोनाउंसिएशन की आदत पड़ेगी, जो सेंटेंसेज आते हैं वो आदत में आएंगे। बोल के प्रैक्टिस करेंगे तो बोलने की आदत पड़ेगी, राइट। और शाम को जब हमारी live classes होती हैं तो वहाँ पर भी we simply come together every evening and we discuss anything in English for two hours. दो घंटे डिस्कशन करते हैं। ग्रुप में जो कॉन्वर्सेशन हो रहा होता है, जहाँ पे कुछ सेंटेंसेस में कंफ्यूजन रह जाता है, कहीं से बाहर से सेंटेंसेस सुने होते हैं, कुछ लिटरल ग्रामेटिकल रूल्स हैं, कॉम्प्लिकेशंस जो होते हैं, तो वहाँ पे आके हम डिस्कस करते हैं।
जब आप ऐसे सेशन में डेढ़ दो घंटा रोजाना बिताएंगे, डेढ़ सौ दो सौ नए नए सेंटेंसेस रोजाना सुनेंगे, साथ के साथ ग्रामर, स्ट्रक्चर, लॉजिक समझेंगे, पंद्रह बीस दिन में छोटे छोटे डाउट्स और कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे and you will start speaking English fast, fluently and confidently the way you want to speak, right. Fees की बिल्कुल चिंता मत करिएगा, live classes में आइए, यहाँ पर आपको प्रैक्टिस पार्टनर्स मिल जाएंगे, live classes होती हैं हमारी, live classes में डाउट्स वगैरह क्लियर हो जाएंगे, तो सारी फैसिलिटीज जो भी चीज़ें चाहिए कम्युनिकेशन स्किल्स को इंप्रूव करने के लिए वो सब यहाँ पर आपको मिल जाएगा, right. So let's get back to it now. पता नहीं तुम्हें किस बात की जल्दी है। अब देखिए, पता नहीं तुम्हें किस बात की जल्दी है, तो इस प्रकार से वर्ड ऑर्डर, वर्ड ऑर्डर को बस देखिएगा। I don't know what you are in hurry for. देखिए कल भी, कल के सेशन में भी मैंने बताया था, कुछ एक ऐसे सेंटेंसेस होते हैं जो क्वेश्चन जैसा साउंड करते हैं लेकिन वो क्वेश्चंस नहीं होते हैं, राइट। अब यहाँ पर देखो, तुम्हें किस बात की जल्दी है, क्वेश्चन जैसा लग रहा है लेकिन क्वेश्चन नहीं है ना, वो अंदाजा लगा रहा है, फिर पता नहीं तुम्हें किस बात की जल्दी है, राइट। सो उस चीज का वर्ड ऑर्डर हमको देखना है। I don't know what you are in hurry for, getting my point. What are you in hurry for अगर कह देंगे तो वो क्वेश्चन हो जाएगा। I don't know what you are in hurry for, what the point. So पता नहीं तुम्हें किस बात की जल्दी है। अब देखिए यहाँ फॉर की जगह पर अबाउट का भी यूज कर सकते हैं, आप ऐसे कह सकते हैं I don't know what you are in hurry about. About और फॉर इंटरचेंजेबली यूज हो सकते हैं यहाँ पर, राइट। और ये ऑल्टरनेट्स कैसे पता चलेंगे? लोगों के साथ प्रैक्टिस करेंगे ग्रुप में, कोई फॉर कहेगा कोई अबाउट कहेगा, और फिर लाइव सेशन में पता चल जाता है अगर के कि फॉर अबाउट दोनों ही ठीक थे, राइट। सो शायद तुम मुझे अपना दोस्त नहीं समझते। अब देखिए इसी बात को कितने तरीके से कह सकते हैं, शायद तुम मुझे अपना दोस्त नहीं समझते। देखिए एक्चुअल में ये सिर्फ सेंटेंसेस नहीं है, लॉजिक है। मैं आपको बताता हूँ कि सेंटेंस किसके बेसिस पे बन रहा है। देखिए बड़े ध्यान से देखिएगा। Maybe you don't think of me as your friend, maybe you don't think of me as your friend. Of लगाना यहाँ पे जरूरी है। अब ये कहाँ से आया है, मुझे बेवकूफ मत समझना। Don't think of me as a fool, right. Maybe you don't think of me as your friend. What do you think of yourself? कहते हैं ना तुम अपने आप को क्या समझते हो, what do you think of yourself. तो किसी को समझने के लिए ऑफ वर्ड यूज कर लेते हैं। So maybe you don't think of me as your friend, तुम मुझे अपना दोस्त नहीं समझते। थोड़ा फॉर्मली आप कह सकते हैं इसी चीज को, maybe you don't consider me as your friend, maybe you don't consider me as your friend. यहाँ पे ऑफ वगैरह कुछ भी नहीं आएगा। तो सीखने का क्या तरीका है, याद रट्टा नहीं लगाना है, बस यह है कि आप सुनते रहेंगे रिपीटेडली तो खुद से साउंड्स याद हो जाएंगे। दरअसल मैं पहले बहुत छुट्टियां ले चुका हूँ। दोस्त कह रहा है कि यार मैं पहले बहुत छुट्टियां ले चुका हूँ, कल ऑफिस नहीं पहुंचा तो मुझे निकाल देंगे, राइट। इसी बात को कहना है। दो छोटे छोटे सेंटेंसेस हैं। मैं पहले बहुत छुट्टियां ले चुका हूँ। So actually I have already taken too many leaves, I have already taken too many leaves. आप ऐसे कह सकते हैं, I already taken a lot of leaves. Lot of का भी मतलब ये बहुत सारी, टू मैनी का मतलब ये बहुत सारी। क्या हम इस सेंटेंस में टू मच यूज कर सकते हैं? टू मच नहीं यूज कर सकते, बिकॉज लीव्स जो हैं छुट्टियों की गिनती की जा सकती है, तो जो चीज गिनी जा सकती है वो टू मैनी है और जो चीज नहीं गिनी जा सकती है वो टू मच है, राइट। सो I have already taken too many leaves, मैं पहले ही बहुत सारी छुट्टियां ले चुका हूं। Now look at the next sentence. अगर मैं कल ऑफिस नहीं पहुंचा तो वो मुझे निकाल देंगे। अगर मैं कल ऑफिस नहीं पहुंचा तो वो मुझे निकाल देंगे। सो If I don't make it to the office tomorrow, if I don't make it to the office tomorrow या फिर if I don't reach office tomorrow. Make it to the office यानी कि एफर्ट लगा करके वो बता रहा है वहां नहीं पहुंच पाया, तो मेक इट का मतलब भी होता है कुल मिलाकर के किसी काम को कर लेना एफर्ट लगा करके। So if I don't make it to the office tomorrow they will fire me. Fire करने, करने का मतलब होता है नॉर्मल जॉब से निकाल देना, हायर कर, हायर करने का मतलब होता है जॉब पे रख लेना। So if I don't make it to the office tomorrow they will fire me, वो मुझे निकाल देंगे। नाउ क्या तुम चाहते हो कि मेरी जॉब चली जाए? देखो, क्या तुम चाहते हो कि मेरी जॉब चली जाए? सो डू यू वांट मी, क्या तुम मुझसे चाहते हो या मेरे लिए कुछ चाहते हो? So do you want me to lose my job, do you want me to lose my job. एक तरीका ये हो गया। इसी, इसी वर्ड ऑर्डर में अगर हम ट्रांसलेट करें, क्या तुम चाहते हो कि मेरी जॉब चली जाए? Do you want that I lose my job, do you want that I lose my job, getting my point. तो इस तरीके से भी आप कहना चाहें तो कहा जा सकता है, बट वो ट्रांसलेशन है, लेकिन ये एक नेचुरल तरीका है। Do you want me to lose my job, क्या तुम चाहते हो कि मेरी जॉब चली जाए, right. Now look at the next sentence. मैं तुम्हें बहुत अच्छे से जानता हूँ। अब देखिए जो दोस्त है वो बहाने बना रहा है। I already taken too many leaves and if I don't make it to the office tomorrow they will fire me. Do you want me to lose my job, तुम चाहते हो मेरी जॉब चली जाए? अब दोस्त कह रहा है मैं तुम्हें बहुत अच्छे से जानता हूँ, मैं तुम्हें बहुत अच्छे से जानता हूँ। देखिए अब होता क्या है, कंडीशन है, I know you inside out. एक हुआ I know you very well, आप कहना चाहें तो कह सकते हैं I know you inside out, तो उसके चरित्र की बात कर रहा है, उसके स्टाइल की बात कर रहा है कि तुम बहाने बना लेते हो। तो I know you very well एक फॉर्मल तरीका हो गया, लेकिन जब हम दोस्त के साथ बात कर रहे हैं so I know you inside out, यानी कि तुम ऊपर से कैसे देखते हो, तुम्हारी अंदर तक की बातें, मन तक की बातें मैं जानता हूँ। So I know you inside out. Inside out का मतलब है अंदर बाहर, चरित्र की बात हो रही है कुल मिलाकर के, कैरेक्टर। सो मैं यानी कि तुम बहाने बनाने में माहिर हो, मैं तुम्हें बहुत अच्छे तरीके से जानता हूं, तुम बहाने बनाने में माहिर हो। So you have expertise in making excuses. Quality की बात हो रही है, you are good at making excuses कहा जा सकता है। जब क्वालिटी की बात है, कोई भी अच्छा काम क्वालिटी बताते हैं, so he is good at English, he is good at cooking, he is good at driving. Good at का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन और ज्यादा एम्फेसाइज किया जा रहा है, so you have expertise in, जिस भी चीज की एक्सपर्टीज है उसके पास में। So I know you inside out, you have expertise in making excuses, आपको बहाने बनाने में महारत हासिल है कुल मिला के, ऐसा कहा जा सकता है इस चीज को। So I know you inside out, you have expertise in making excuses. Now look at the last sentence, this is the last one. So खैर अब तुम जाओ, लेकिन घर पहुंच के फोन जरूर करना। खैर अब तुम जाओ लेकिन घर पहुंच के फोन जरूर करना। तो एक्चुअल में ट्रांसलेशन नहीं, समझिए हम इसमें दो सिचुएशंस कह रहे हैं, अभी तुम्हें जाना चाहिए या चले जाओ, और घर पहुंचकर फोन जरूर करना। जब हम श्योरिटी की बात कर रहे हैं, श्योर एक हम उसको एम्फेसाइज कर रहे हैं, ये काम होना जरूर चाहिए, गेटिंग माय पॉइंट, जरूर फोन करना। सी Well you should leave now, अब तुम जा, तुम्हें जाना चाहिए। Well you may go now, permission दे दिया आपने। You should leave now, suggestion दे दिया आपने, राइट। You go now, बिल्कुल ऑर्डर दे दिया आपने। So you should leave now and make sure to call me when you reach home. Make sure यानी ये श्योर कर लेना, make sure to call me when you reach home, right. तो एक तरीके से होता क्या है कि सिचुएशन समझिए, उससे रिलेटेड 300 करीबन स्ट्रक्चर्स होते हैं। 300 स्ट्रक्चर्स सिचुएशन में सेंटेंस में क्या यूज करना है, कहाँ से सेंटेंस स्टार्ट करना है, बस यही आपको मास्टर करना है। और उनको सीखने के लिए 250 से ज़्यादा वीडियोस ऑलरेडी अपलोडेड हैं हमारे चैनल पे। वीडियोस को आप 10-12 वीडियोस देखेंगे, खुद से आपको समझ में आ जाएगा logic of spoken English. Translation की आदत छूटती चली जाएगी, सिचुएशन समझ के सेंटेंस फॉर्म करने की आदत पड़ती चली जाएगी। बाकी यह है कि live classes में आप आइए, प्रैक्टिस करते रहें, फिर मिलेंगे एक नए सेशन के साथ। Till then take care of yourself, bye.